Hi friends, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम फाइटिंग वैरायटीज जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। उन्होंने जिस गेम के ऊपर फ्रेंड्स मुझसे वीडियो बनाने के लिए कहा है वो सन 1991 Candidates Tournament जो कि रीगा में खेला गया था, Leonid Yudasin versus Vassily Ivanchuk. चलिए शुरू करते हैं इस गेम को। यहाँ Leonid Yudasin से ने ई फोर के साथ शुरू किया। Vassily Ivanchuk का रिस्पॉन्स यहाँ ई फाइव का आया, knight F three, knight C six, two knights बाहर आ चुके हैं, bishop C four Italian game, knight F six, then हुआ D three, bishop E seven और इसके बाद दोनों साइड्स का आया कैसल, आ, कह सकते हैं Max Lange attack kind of a formation. C three हुआ, D five, E takes D five, knight takes D five, rook आया ई वन स्क्वायर पर। बिल्कुल ठीक भी है, वाइट का फोकस अपने डेवलपमेंट पर ज़्यादा है, नाइट और बिशप से निकालने में थोड़ी सी देर प्रॉब्लम होगी। बिशप आया जी फोर स्क्वायर पर, एग्जैक्टली नाइट पिन हो चुका है, ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है। Knight at B goes to D two, यहाँ पहले वाइट ने किया, किंग आया एच एट स्क्वायर पर। फ्रेंड्स, किंग का एच एट स्क्वायर पर जाना क्या हो सकता है, लगता है ऐसा, देखते हैं, लेकिन होगा क्या। यहाँ पहले खेला गया ए फोर, एफ सिक्स, चलिए पॉन भी आगे पुश हो गया वाला जिसके मैं सोच रहा था। ए फाइव यहाँ लियोनिड ने किया, रुक आया बी एट स्क्वायर पर, और फ्रेंड्स रुक का बी एट स्क्वायर पर आना, हाँ अब तो ये खतरा नज़र आता है, पॉन पर था शायद, इसीलिए ब्लैक के दिमाग में रहा होगा कि वो अपने रुक को बी एट स्क्वायर पर लेकर आए। Knight F one, then bishop E six. Bishop E six ठीक भी है क्योंकि नाइट मैन्यूवर तो आपको क्लियर नजर आ रहा है, जो बिशप तक टारगेट लगाएगा ही लगाएगा। क्वीन गई ए फोर स्क्वायर पर, और यहाँ क्वीन के ए फोर स्क्वायर पर आने के बाद फ्रेंड्स Vassily Ivanchuk ने, मैं सही बताऊं तो मुझे नहीं पता कि क्या उन्होंने प्लान किया था कि उकसाया था कि वो ये काम करे, मतलब वाइट एक ट्रैप में फंसे। यहाँ किया गया ए सिक्स, और ए सिक्स होने के बाद जो सिंपल टैक्टिक्स को जानता है वो क्लियर कहेगा कि यार लो इस पॉन को, नाइट को अनडिफेंडेड करो, removing the defender, simple logic, bishop takes A six. लेकिन जैसा मैंने कहा कि मुझे नहीं पता कि Vassily Ivanchuk की प्लानिंग थी या जो भी वो करना चाह रहे थे। Knight takes A five, pawn exchange तो इक्वल कर लिया, queen takes A five, material गया है, अभी बिशप को ब्लैक को लेना बाकी है, तो रुक ए एट वही यहाँ पर हो चुका है पिन। तो क्या करें, क्वीन बी फाइव, क्वीन को हटाना ज़रूरी है, ठीक है, सारा मामला बिल्कुल सही चल रहा है। नाइट आया बी सिक्स स्क्वायर पर, बिशप डी थ्री, बिशप के डी थ्री स्क्वायर पर आने के बाद बिशप आया बी सेवन स्क्वायर पर, क्वीन पर अटैक बना और वाइट अपने बिशप को कभी समय ही नहीं मिल पाया उसे बाहर निकालने का। क्वीन गया बी थ्री स्क्वायर पर, then हुआ B B takes A six.
और फ्रेंड्स इसके बाद खेला गया यहाँ डी फोर का मूव। क्यों नहीं बिशप से इस नाइट को एलिमिनेट कर दिया जाता, बिशप पेयर का कंप्लीट एडवांटेज ब्लैक के पास होता वहाँ से। चलिए कोई बात नहीं, ई फोर नाइट पर अटैक बना और इसके बाद ये नाइट गया डी टू स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स Vassily Ivanchuk अब इस गेम में अपनी ग्रिप को बहुत स्ट्रॉन्ग कर चुके हैं। देखिए उनके पास आउटपोस्ट कितनी है, बिशप कहाँ आने वाला ये एकदम क्लियर है। क्या यहाँ सी पॉन आगे पुश किया जाए? नहीं किया जा सकता, बिशप दूसरी तरफ से अटैक बना देगा। देखिए अब पॉन आगे पुश हुआ है, नाइट पर अटैक बना था, नाइट हटा तो अब ब्लैक ने अपने एफ पॉन को आगे पुश करके और अगले मूव में यहाँ बिशप को ट्रैप करने की तैयारी है। क्या करे, नाइट कहाँ मूव करे, नाइट अगर वैसे तरह से मूव होगा तो फिर वही इशू आ जाता है। एक ऑप्शन है कि यहाँ इस पॉइंट पर पहले ही बिशप को एफ फोर स्क्वायर पर ले लिया जाए, थोड़ा बहुत ब्रीदर, लेकिन उसके बाद भी फंसती है। मैं तो पक्का नहीं नहीं नहीं, नहीं फिर यार चेक देकर हाँ आउटपोस्ट सही हो जाएगी, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, सही मूव था ये शायद। खैर लेकिन यहाँ खेला गया डी फाइव। डी फाइव इसलिए कि वाइट की इंटेंशंस क्या है कि ठीक है मैं अपने ले आऊँगा बिशप को कहीं से निकाल कर। रुक आया बी एट स्क्वायर पर, चलिए अब हाँ ना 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 कोई दिक्कत नहीं है। क्वीन गई ए टू स्क्वायर पर और यहाँ knight A four move exactly इस पॉइंट पर किया जा सकता था और यहाँ इस बी पॉन पर अटैक बनता, लेकिन यहाँ खेला गया bishop F six. Bishop F six ताकि अच्छा पॉन डबल हो जाएंगे। Rook attack goes to D one, यहाँ खेला गया पहले वाइट के लिए, वाइट ने, देन हुआ नाइट ए फोर, सीधा उसी पॉन पर अटैक है। देखिए अगर आप पॉन आगे पुश करते हैं तो नाइट क्या फॉक लगाएगा ये भी क्लियर है, तो पॉन आगे पुश करना आउट ऑफ ऑप्शन है, पहले भी था अब भी है। नाइट सी फोर, चलिए डिफेंस तो कर लिया है लेकिन बिशप आया बी फाइव स्क्वायर पर और उसी नाइट को एलिमिनेट करने की तैयारी, और फिर वही सारा कुछ सीक्वेंस आ जाएगा, तैयार हो जाएगा। खैर नाइट गया यहाँ से ए फाइव स्क्वायर पर। फ्रेंड्स लियोनिड भी अभी पीछा नहीं छोड़ रहे, वैसली बिल्कुल शानदार है, लेकिन लियोनिड ने भी अपने अपने मतलब पूरे बोर्ड पर अगर कहें ओपोनेंट के कैंप में छोटे छोटे टापू बना रखे हैं। आप बिशप हटाओ, कहीं भी हटाओ, मैं यहाँ पर ये मूव चलने वाला हूँ। Knight x B two finally खेला गया, queen takes B two pawn गया है, क्यों? क्योंकि बिशप टेक्स एफ वन हुआ, क्वीन पर अटैक बना, मेटेरियल एक्सचेंज इक्वल रहा। क्वीन गई, हटानी पड़ेगी क्वीन पहले तो, और उसके बाद ये बिशप वापस आ गया। देन हुआ सी फोर, बिशप पर attack, bishop B seven square पर चला गया। मेरे ख्याल से वेस्ली के साथ कोई ज़्यादा इश्यूज हैं भी नहीं, सही गेम चल रही है फिलहाल तक तो। नाइट गया सी सिक्स स्क्वायर पर, क्वीन कोई दिक्कत नहीं, बिशप टेक सी सिक्स करना ही पड़ेगा। उल्टा यहाँ वाइट के पॉन्स डबल हो चुके हैं सी फाइव में, डी टेक सी सिक्स होने के बाद। क्वीन पर अटैक है, पहले क्वीन को बचाना होगा। क्वीन गई ई एट स्क्वायर पर, देखिए ए सिक्स पॉन क्या अनइम्पॉर्टेंट है, क्वीन का सी ओ सॉरी ई एट स्क्वायर पर जाना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों नहीं ये सी एट स्क्वायर पर चली जाती।
खैर, यहाँ इस पॉइंट पर फ्रेंड्स, अब चूंकि वाइट एक अच्छा खासा एडवांटेज है उसके पास, देखिए एडवांटेज क्या है, रुक सीधा सेवन्थ रैंक में जाने को बिल्कुल तैयार है, जाना चाहिए था। रुक डी सेवन मेरे ख्याल से बहुत अच्छा मूव हो जाता, उसके बाद रुक्स की बैटरी तैयार होती, फर्दर ये गेम बहुत अच्छे वे में एक, की जा सकती थी। लेकिन स्पेशली मैं कॉर्नर के पॉन को लेकर कहता हूँ, अगर फ्री मिल रहा है ना, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए लेने की। हाँ, बहुत लेट भी ना हो, पता लगा वो हाथ से ही निकल गया, वो कहानी भी ना बने, लेकिन फिर भी जल्दबाजी ना करें। यहाँ क्वीन टेक्स ए सिक्स किया गया। फ्रेंड्स, दिखने में लगता है कि ठीक है चलिए कोई बात नहीं, लेकिन बिशप सी थ्री, रुक पर अटैक बना, रुक गया एफ वन स्क्वायर पर, रुक एफ वन, ये भी ठीक है। देखिए रुक एफ वन क्यों नहीं रुक ई टू स्क्वायर पर गया, तो दिमाग में यही रहा होगा कि क्वीन आएगी आने वाले समय में, ये परेशान करेगी, मेरे ख्याल से यही होगा। एफ फोर बिशप पर अटैक बना, क्या ये बिशप फंसा गया ए सेवन, ये बीच में रुक सकता था, ज़्यादा अच्छा था। देखिए रुक बिशप ए सेवन ठीक है, लेकिन नेचुरल सिलेक्शन मेरी नज़र में सी फाइव स्क्वायर है। ये बेसिक गलतियाँ हम लोग बहुत करते हैं। यहाँ रुक पर अटैक बनता, आपको एक टेम्पो मिलता, आपको एक एक्स्ट्रा मूव मिलता और बिशप के लिए एक ठीक ठाक आउटपोस्ट आपको मिल जाती। लेकिन ऐसा होने के बाद रुक एट हो गया, उल्टा बिशप पिन हो गया। मानता हूं कि बहुत जल्दी कुछ नहीं हो सकता, लेकिन एडवांटेज तो ब्लैक को आपने दे दिया। क्वीन बी सेवन, अब यहाँ पॉन पर अटैक है, इसके बाद आप इस रुक बिशप को हटाओगे, ठीक, देखेंगे, लेकिन उससे पहले खेला गया एफ थ्री का मूव। फ्रेंड्स, बातों ही बात, नॉट एग्जैक्टली, मुझे ऐसा नहीं कहूँगा कि वेस्ली ने कोई हिडन मूव चल के देखी कर लिया हो, लेकिन उन्होंने यहाँ अपना ये जो एफ पॉन है ना, एक एक कदम पुश करके फाइनली पहुंचा दिया ऐसे स्क्वायर पर जो चेकमेट करवा देगा। पॉन एक्सचेंज करते हैं तो क्या होने वाला है ये एकदम क्लियर है, कोई इसमें दो राय नहीं है, गेम चेकमेट तक हंस के पहुंचेगी। लेकिन यहाँ खेला गया क्वीन टेक्स सी सेवन। फ्रेंड्स, ये मूव यहाँ पर बिल्कुल सही नहीं है वाइट का। मैं फिर दोबारा कहूँगा कि बिशप मैन्यूवर ज़्यादा बेहतर वर्क करता। क्यों नहीं है? क्योंकि पहले बिशप आया ई फाइव स्क्वायर पर, दोबारा उल्टा क्वीन पर अटैक बन गया, और क्वीन पर अटैक बनने की वजह से आप देखिए, लेकिन वाइट का ऐसा नहीं कि वाइट भी कोई गेम प्लान के साथ नहीं खेल रहा है, उनके दिमाग में रहा होगा यार ठीक है क्वीन एक्सचेंज कर लूँगा, उसके बाद कौन रोकेगा, सबका सारे काम हो जाएंगे मेरे। खैर queen I D seven square पर वही हुआ भी, लेकिन फ्रेंड्स जो उम्मीद यहाँ पर Leonid Yudasin को नहीं थी वो यहाँ Vassily Ivanchuk ने मूव चला। फ्रेंड्स, क्या आप इस बोर्ड की पोजीशन को देखकर उस मूव को गेस कर सकते हैं? अनलेस अनटिल अगर आपने गेम न देखी है ये पहले तो थोड़ा मुश्किल है। रुक टेक्स ए सेवन, फ्रेंड्स ये वो मूव था जिसे चलने के बाद लियोनिड को रिजाइन करना पड़ गया।
रेजिग्नेशन का रीजन तो बाद में देखिए, रूक टेक्स ए सेवन की रीजन समझने की कोशिश, एक्सचेंज सेक्रीफाइस है। तो सबसे पहले कैलकुलेशंस में ज़रा इसी को करके देखते हैं कि अगर यहाँ क्वीन टेक्स ए सेवन किया जाएगा तो क्या होगा। जैसा मैंने कहा कि ये चेकमेट की थ्रेट आपको सबको नज़र आ रही होगी, लेकिन इस चेकमेट तक पहुंचने के लिए बहुत लंबा समय है, उससे पहले और बहुत कुछ हो सकता है। यहाँ क्वीन कभी भी जी सिक्स स्क्वायर पर जाने ही नहीं वाली थी। ये जैसा शायद पहले, मतलब इस मूव के चलने से पहले Leonid Yudasin एक्सपेक्ट कर रहे होंगे। यहाँ पर खेला जा सकता है bishop takes H two check, सीधा सीधा क्वीन की एंट्री होगी चेक देने के साथ। देखिए किंग टेक्स एच टू होता है तो क्वीन की एंट्री चेक देने के साथ हुई, किंग जी वन स्क्वायर पर जाएगा, क्वीन जी फोर, अगले मूव में फिर वही चेकमेटिंग थ्रेट होगी। क्वीन किसी तरह से डिफेंस कर नहीं सकती स्क्वायर का, तो जी थ्री ही करना पड़ेगा, लेकिन उसके बाद क्वीन एच थ्री, बचाओ चेकमेट कैसे बचाओगे, ठीक है। इस बिशप सेक्रीफाइस के बाद अगर यहाँ वाइट अपने किंग को एच वन स्क्वायर पर लेकर जाए तो क्या होगा? किंग के एच वन स्क्वायर पर आने के बाद सीधा सीधा बिशप पहले पीछे हटेगा और क्वीन की एंट्री फिर वही चेकमेटिंग थ्रेट के साथ होगी। अब क्वीन की एंट्री कैसे रोकें, आप कितने भी दिमाग लगा लो, देखिए चलिए मूव कर लीजिए, उसके बाद फिर वही होगा चेक में, फिर तो क्वीन चेकमेट की थ्रेट कैसे दे रही होगी आपको क्लियर नजर आ गया होगा। एक बार के लिए मैं जी फोर पॉन आगे पुश कर देता हूँ, तो उसके बाद ब्लैक अपनी क्वीन जी सिक्स स्क्वायर पर लेकर चला जाएगा और उसके बाद क्या चेकमेट की थ्रेट आएगी वो भी क्लियर है। जैसे कि क्वीन डी सेवन जैसा मूव अगर यहाँ वाइट चलेगा तो उसको H six check, king G one square पर जाएगा then queen H two check और वो मेट होगी। चेकमेट के पूरे इंतजाम किए हुए हैं यहाँ पर। लेकिन फ्रेंड्स चलिए फ्रॉम हेयर, यहाँ की अगर मैं बात करूँ, हमें पता है कि यार ये अब गड़बड़ होने वाली है, तो अब क्या करें? अगर वाइट यहाँ डिसाइड करता है कि वो कनेक्शंस करेगा क्वीन टेक्स सी एट, तो फ्रेंड्स मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरह से इन सी फाइल के दोनों पॉन्स को क्वीनिंग स्क्वायर तक पहुंचाया जा पाएगा। रुक टेक सी एट होगा। देखिए वैसे ही यहाँ स्ट्रगल कर रहा है वाइट यहाँ पॉन्स के साथ। रुक आइदर ऑन डी सेवन किस किस कीमत पे बचाया जा सकता है? एक कंप्लीट बिशप एक्स्ट्रा है, कुछ नहीं होने देगा यहाँ पर गेम में। वेल फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी गेम थी, उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ज़रूर पसंद आई होगी। कमेंट सजेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.